क्लास ट्वेल्थ physics धमाका सीरीज़ के साथ, जिसमें 20 दिन में पूरी physics आपकी कंप्लीट हो जाएगी। पहले चैप्टर जो वैद्युत आवेश चैप्टर है वो वन शॉट वीडियो है ये वाली, पूरा चैप्टर आपको इसी वीडियो में देखने को मिल जाएगा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला पोर्शन है इसका, पहला क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, कूलाम का नियम। अब कूलाम का नियम क्या होता है? कूलाम का नियम, ये दो स्थिर बिंदु आवेश हैं, दो स्थिर बिंदु आवेश, मान लिया ये Q1 है और ये Q2 है, इनके बीच की दूरी ये मान ली स्मॉल r है। अब कूलाम का नियम क्या होता है, किन्हीं दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच, एक स्थिर बिंदु आवेश ये हैगा, एक स्थिर बिंदु आवेश ये हैगा, तो किन्हीं दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला वैद्युत बल दोनों आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के समानुपाती, मीन्स एक आवेश का परिमाण ये हैगा Q1, एक आवेश का परिमाण ये हैगा Q2, तो दोनों आवेशों के परिमाणों के गुणनफल, कोई सा निशान नहीं बीच में तो काय का निशान, गुणा का, दोनों आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। बीच की दूरी इन दोनों की कितनी मानी है, आर, तो आर के वर्ग मतलब ऊपर स्क्वायर, वर्ग मतलब ऊपर स्क्वायर, और व्युत्क्रमानुपाती मीन्स एक बट्टे में लिखना। तो किन्हीं दो स्थिर बिंदु आवेशों, एक स्थिर बिंदु आवेश Q1 है, एक स्थिर बिंदु आवेश Q2 है, तो किन्हीं दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला वैद्युत बल दोनों आवेशों के, ये दोनों आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अब इसे समीकरण नंबर एक मान लेते हैं, इसे समीकरण नंबर दो मान लेते हैं, इन दोनों को मिला देते हैं, समीकरण एक व समीकरण दो से, समीकरण एक व समीकरण दो से जब इन दोनों को मिलाया जाएगा तो F समानुपाती कितना हो जाएगा, Q1 Q2 और अपॉन नीचे कितना आर स्क्वायर। अब ये समानुपाती का निशान हटाएंगे, कांस्टेंट ले आएंगे, F बराबर हो जाएगा one upon four pi epsilon naught into K Q one Q two upon small R square. अब यहाँ पर जहाँ one upon four pi epsilon naught वायु या निर्वात के लिए के का मान वन होता है, तो डायरेक्ट लिख देते हैं, जहाँ one upon four pi epsilon naught जो है वो क्या है, एक नियतांक है, एक नियतांक है जिसका मान, जिसका मान नौ गुणा दस की घात नौ, जिसका मान नौ गुणा दस की घात नौ। अब यहाँ से अगर इसका मात्रक निकाला जाएगा one upon four pi epsilon naught पूरे का, तो आर स्क्वायर इधर आएगा, आर स्क्वायर जब इधर आएगा तो F R square, Q one Q two नीचे आ जाएगा, यानी एफ का कितना हो जाएगा न्यूटन, और आर स्क्वायर, आर क्या चीज़ है, बीच की दूरी यानी metre square upon Q one Q two जब नीचे आएगा, क्यू वन का भी आवेश है तो मीन्स कूलाम, और क्यू टू का भी कूलाम, तो कूलाम स्क्वायर हो जाएगा। यानी दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला वैद्युत बल दोनों आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यही कूलाम का नियम है। अब दोनों समीकरणों को मिला दिया, समानुपाती का निशान हटाया, कांस्टेंट लेके आ गए one upon four pi epsilon naught into K, Q one Q two upon R square, जहाँ one upon four pi epsilon naught into K एक नियतांक है जिसका मान नौ गुणा दस की घात नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर होता है। अब अगले कॉन्सेप्ट की ओर चलते हैं। एक तो ये कूलाम का नियम हो गया इस चैप्टर में। एक ये एप्सिलॉन नॉट जो है जिसे निर्वात की वैद्युतशीलता कहा जाता है, निर्वात की वैद्युतशीलता, इसका मात्रक, इसका विमीय सूत्र, इसका मान कितना होता है, उसकी ओर चलते हैं। One upon four pi epsilon naught में जो कि एप्सिलॉन नॉट आ रहा है इसे एप्सिलॉन नॉट कहा जाता है, इसका मान, मात्रक और इसका विमीय सूत्र क्या होता है उसकी ओर चलते हैं। आपके सामने ये लिखा हुआ दिख रहा होगा पूरा कूलाम का नियम, ये आप इसमें से उतार लीजिए और ये इधर की साइड कॉन्सेप्ट समझते रहिए। तो एप्सिलॉन नॉट अभी हम जानते हैं कूलाम के नियम से वन अपॉन, पहले तो हम मान ज्ञात करते हैं, पहले तो इसका हम मात्रक ज्ञात करते हैं, किसका, एप्सिलॉन नॉट का। जब मात्रक ज्ञात करेंगे तो one upon four pi epsilon naught बराबर कितना होता है, one upon four pi epsilon naught. अगर मान ज्ञात करेंगे तो one upon four pi epsilon naught बराबर नौ गुणा दस की घात नौ। लेकिन अभी हम मात्रक ज्ञात कर रहे हैं, जब मात्रक ज्ञात करना है तो जो कूलाम का नियम का सूत्र है वो वाला लिख दिया जाएगा। कितना है, एफ बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. अब यहाँ से हमें किसका मात्रक ज्ञात करना है, हमें ज्ञात करना है एप्सिलॉन नॉट का मात्रक। तो एप्सिलॉन नॉट इधर की साइड आ जाएगा, एफ नीचे आ जाएगा, यानी एप्सिलॉन नॉट बराबर जो हो जाएगा one upon four pi F Q one Q two upon R square. अब इसका हमें मात्रक ज्ञात करना है तो लिख दिया जाएगा एप्सिलॉन नॉट का मात्रक बराबर वन अपॉन फोर पाई, ये कांस्टेंट है, इसका कोई मात्रक नहीं होता है। ऊपर और देखते हैं Q one Q two, Q one आवेश, क्यू टू आवेश, आवेश का मात्रक कितना होता है, कूलाम। तो एक कूलाम ये हैगा, एक कूलाम ये हैगा, यानी कूलाम स्क्वायर हो गया। कूलाम मतलब सी से लिख दें या कूलाम हिंदी में लिख दें, बात एक ही है। बटा एफ, ये तो इसका तो मात्रक है ही नहीं फोर पाई, क्योंकि ये कांस्टेंट है। एफ क्या चीज़ है, एफ है बल, बल का मात्रक होता है न्यूटन। और आर क्या चीज़ है, नीचे आर बी आर है बीच की दूरी, इसका मात्रक होता है मीटर स्क्वायर। अच्छा, जब कभी-कभी ये विकल्प में जब देता है तो नाम भी लिख के दे देगा, कूलाम स्क्वायर बटा न्यूटन मीटर स्क्वायर हिंदी में लिख के इस तरह से भी दे देगा। या एक आध बार विकल्प में ये पूछा गया जैसे इस तरह से दे देता है न्यूटन इनवर्स मीटर माइनस दो, मीन्स के ऊपर ले जाके घात माइनस वन कर दी, और ये ऊपर ले जाकर घात कितनी कर दी, माइनस टू कर दी। तो इस तरह से भी ये विकल्प में दे देता है। ये तो हमने इसका क्या ज्ञात कर लिया, मात्रक। अब करते हैं विमा ज्ञात। विमा, अब विमा ज्ञात करने के लिए हम यहाँ से भी कर सकते हैं और मात्रक से भी कर सकते हैं, दोनों से की जा सकती है। मात्रक से मैं विमा ज्ञात करता हूँ। कूलाम, कूलाम किसका मात्रक होता है, आवेश का। आवेश होता है क्यू, क्यू का सूत्र होता है क्यू बराबर आई टी। अब यहाँ से जब क्यू की विमा निकाली जाएगी तो आई की विमा ए होती है, टी की विमा टी होती है, तो टी ए लिखा जाएगा क्रम के अनुसार, यानी इसकी जगह पर लिख दिया जाएगा टी ए, ऊपर स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दिया जाएगा, बटा न्यूटन, न्यूटन की विमा कितनी होती है, M L T minus two, metre square, metre square, metre की विमा कितनी होती है, एल, ऊपर स्क्वायर है तो स्क्वायर ऐसे लगा दिया जाएगा। अब ये जो स्क्वायर है ये दोनों के साथ लिख दिया जाएगा T square A square upon M L की पावर, ऊपर कुछ नहीं तो एक, यहाँ पर ऊपर दो, तो दो ये एक ये कितनी हो गई तीन, और टी की पावर माइनस टू। अब इसे संभाल के विमा कभी भी रेशियो में नहीं लिखी जाती है, मीन्स कभी भी बट्टे में नहीं लिखी जाती है, तो इसे ऊपर लेके जाया जाएगा। जब इसे ऊपर लेकर जाएंगे, पहले एम लिखा जाता है विमा में, एम, नीचे एम है, ऊपर है ही नहीं एम, नीचे से जब ऊपर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, यानी माइनस वन। एल कितना हो जाएगा, नीचे तीन है, जब ऊपर जाएंगे तो एल का के हो जाएंगे माइनस के तीन, नीचे टी माइनस दो, ऊपर टी प्लस के दो, जब नीचे से ऊपर जाएंगे तो प्लस के हो जाएंगे, प्लस के दो रखे पड़े हैं तो कितने हो गए सब चार हो गए, टी फोर। और ए कितना हो जाएगा, ए ऊपर दो है तो ऊपर का ऊपर ऐसी के ऐसी लिख देंगे, यानी इसका विमीय सूत्र आ जाएगा M minus one L minus तीन टी फोर ए स्क्वायर। अब इसका मान ज्ञात करते हैं। मान, मान ज्ञात करने के लिए आंकिक मान मीन्स आंकिक मान, पहले तो हमने मात्रक ज्ञात कर लिया एप्सिलॉन नॉट का, फिर हमने विमा ज्ञात कर ली, विकल्प में विमा भी आ सकती है, मात्रक भी आ सकता है, फिर मान ज्ञात कर लेते हैं। अब मान one upon four pi epsilon naught बराबर हम जानते हैं ये कूलाम के नियम से नौ गुणा दस की घात नौ होता है। हमें मान का ज्ञात करना है, एप्सिलॉन नॉट का। एप्सिलॉन नॉट इस, इस साइड जाएगा और नौ गुणा दस की घात नौ नीचे आ जाएगा, यानी ये हो जाएगा वन अपॉन फोर पाई गुणा नौ गुणा दस की घात नौ बराबर एप्सिलॉन नॉट। अब एप्सिलॉन नॉट का आंकिक मान यानी मान बराबर वन अपॉन फोर गुणा पाई का मान थ्री पॉइंट वन फोर गुणा नौ गुणा दस की घात नौ। इसे जब कैलकुलेट करा जाएगा तो आठ पॉइंट आठ पाँच गुणा दस की घात माइनस बारह। अब मात्रक इसका हमने क्या निकाला, क्योंकि कोई भी आंकिक मान जब निकालते हैं तो उसका मात्रक उसके पास में लिखते हैं। ये निकाला है कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर, ये हमारा क्या निकल के आ जाएगा, इसका आंकिक मान निकल कर आ जाएगा। अब अगले कॉन्सेप्ट की ओर चलते हैं, जो अगला कॉन्सेप्ट है अगला कॉन्सेप्ट है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में ज़्यादा झंझट में नहीं पड़ना है, सिर्फ इसका सूत्र पता हो, ई वेक्टर बराबर एफ वेक्टर बटा क्यू नोट, बस हर चीज़ इससे हो जाएगी। इसकी परिभाषा, मात्रक, विमा, सब चीज़ इसी सूत्र से हो जाएगी। कैसे? जो एफ वेक्टर है वो है वैद्युत बल, क्यू नोट है परीक्षण आवेश। तो अब इसके दो तरीके हो जाएंगे। पहले परिभाषा इसकी ऐसे बना सकते हैं, वैद्युत बल तथा परीक्षण आवेश, ये निशान का है का है अनुपात का। तो वैद्युत बल तथा परीक्षण आवेश के अनुपात को वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं, इसे ई वेक्टर से शो करते हैं। पहले इसका नाम ले दिया वैद्युत बल तथा फिर इसका नाम ले दिया परीक्षण आवेश के अनुपात को वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं, इसे ई वेक्टर से शो करते हैं। सूत्र इसका ये हो जाएगा। अच्छा, दूसरा जो लिखा हुआ आपको दिख रहा है, ऐसे भी लिख सकते हैं, क्यू नॉट को एक मान लिया जाएगा, एक कूलाम। एक कूलाम का मीन्स हो गया एकांक आवेश। अब ये है परीक्षण आवेश, तो इसलिए एकांक परीक्षण आवेश लिख दिया जाएगा, एकांक परीक्षण आवेश, यानी एकांक परीक्षण आवेश पर अब जब क्या क्यू नॉट हमने एक मान लिया तो ई वेक्टर बराबर कितना आ गया, एफ वेक्टर। इसका मीन्स क्या हो गया, जो ई वेक्टर है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता वो वैद्युत बल के बराबर हो गई। लेकिन कब हुई, जब परीक्षण आवेश एकांक है, यानी एकांक परीक्षण आवेश पर लगने वाले, क्योंकि हमने एकांक माना है, एकांक परीक्षण आवेश पर लगने वाले वैद्युत बल को वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं, इसे ई वेक्टर से शो करते हैं। अब इसका मात्रक सूत्र तो इसका ये हो गया, ए हेडिंग इसकी परिभाषा हो गई होगी, परिभाषा, बी हेडिंग सूत्र इसका ये हो गया। ये चीज़ नहीं लिखी जाएगी सूत्र में, ये तो परिभाषा बनाने के लिए एक समझा दी जाती है। बी हेडिंग सूत्र हो गया, अब सी हेडिंग हो जाएगा इसका मात्रक। मात्रक कैसे करेंगे, एफ है, एफ का मात्रक क्या होता है, न्यूटन, तो एफ की जगह पर हमने लिख दिया न्यूटन, बटे का निशान है बटा, क्यू क्या चीज़ है, क्यू है आवेश, आवेश का मात्रक क्या होता है, कूलाम, तो न्यूटन प्रति कूलाम, या इसे इस तरह से भी हम लिख सकते हैं, न्यूटन मतलब एन बटा कूलाम मतलब सी, न्यूटन प्रति कूलाम। या एग्जाम में ऐसे भी दे देता क्योंकि बहुत ज़्यादा देता है ये विकल्प में, कूलाम ऊपर जाके कूलाम इन्वर्स हो गया, तो न्यूटन कूलाम इन्वर्स। अच्छा, अब ये न्यू कूलाम जो है, कूलाम को हम क्या लिख सकते हैं, क्यू बराबर आई टी होता है नहीं होता, क्यू बराबर आई टी, आई का मात्रक क्या होता है एम्पियर, और टी का मात्रक क्या होता है सेकंड, यानी हम इस तरह से लिख सकते हैं और इसे न्यूटन प्रति एम्पियर सेकंड, न्यूटन प्रति टी का क्या हो जाएगा सेकंड, एम्पियर सेकंड, ऐसे भी लिखा, लिखा जा सकता है न्यूटन प्रति एम्पियर सेकंड। अब इसे और भी तरीके से लिखा जा सकता है, और भी तरीके से, किस तरह से, जैसे कार्य बराबर होता है बल गुणा विस्थापन, बल गुणा विस्थापन, अब यहाँ से जब बल का मान निकालेंगे तो ये हो जाएगा कार्य बटा विस्थापन, कार्य बटा विस्थापन। कार्य का मात्रक क्या हो जाएगा? कार्य का मात्रक हो जाएगा जूल, और बटा विस्थापन का मात्रक क्या हो जाएगा? विस्थापन का मात्रक हो जाएगा मीटर। तो यानी इसकी जगह पर जूल प्रति मीटर एम्पियर सेकंड ऐसे भी लिख सकते हैं, जूल प्रति, जूल प्रति मीटर एम्पियर सेकंड, जूल प्रति मीटर एम्पियर सेकंड। अच्छा, V बराबर होता है W अपॉन Q, हम जानते हैं V बराबर W अपॉन Q। अब यहाँ से जब W का मान निकाला जाएगा, W का मान या V बराबर W अपॉन Q, यहाँ से W का मान जब निकाला जाएगा तो W बराबर कितना हो जाएगा? VQ। जब W बराबर VQ हो गया, वहाँ पर W बराबर VQ यानी W की जगह पर VQ लिख दिया जाएगा। VQ का मतलब क्या है? इसका मतलब है वोल्ट और इसका मतलब है कूलाम। तो हमने ये जो लिखा है जूल, इसकी जगह पर हम क्या लिख सकते हैं? वोल्ट और वोल्ट और कूलाम बटा एम्पियर, ये मीटर ऐसी, एम्पियर ऐसे ही और सेकंड ऐसे ही जैसे लिखा पड़ा है। अब एम्पियर सेकंड क्या चीज़ है? एम्पियर सेकंड, एम्पियर सेकंड जो होता है वो Q का मात्रक होता है, Q बराबर I T, I का एम्पियर, T का सेकंड। तो एम्पियर सेकंड या कूलाम बात है कि ये दोनों कट जाएंगे तो वोल्ट प्रति मीटर हो जाएगा। तो एक मात्रक इसका क्या होता है, या वोल्ट प्रति मीटर भी होता है, क्योंकि एग्जाम में इस तरह से बहुत पूछा जाता है कि निम्न में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक नहीं है। चार विकल्प दे देगा, न्यूटन प्रति कूलाम, दूसरा दे-, देगा आपको वोल्ट प्रति मीटर, तीसरा दे देगा आपको न्यूटन प्रति एम्पियर सेकंड, और चौथा कोई और दे देगा। तो ये तीनों तो हैं, तो कौन सा वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा? नहीं वाले में चौथा वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अब ये होगा इसके मात्रक की बात। अब बात करते हैं विमा की। तो इतने मात्रक इसके हो सकते हैं, न्यूटन प्रति कूलाम, न्यूटन प्रति कूलाम इस तरह से लिख के ऊपर जाके इन्वर्स हो गया, न-, इसके न्यूटन की जगह कूलाम की जगह हमने क्या लिख दिया, इस कूलाम की जगह क्यू बराबर I T से एम्पियर सेकंड। अब एम्पियर सेकंड न्यूटन हम जानते हैं कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन, तो जब बल का निकालेंगे तो नीचे विस्थापन आ जाए, कार्य बटे विस्थापन। विस्थापन का मात्रक मीटर, कार्य का मात्रक जूल, यानी जूल प्रति मीटर, और ये जो है एम्पियर सेकंड इसे ऐसी रहने दिया। अब जूल को हमने निकाल लिया कहाँ से, वी बराबर डब्ल्यू अपॉन क्यू से, डब्ल्यू का मान V Q, V Q, V का मात्रक वोल्ट, इसकी जगह पर वोल्ट, और क्यू कूलाम, कूलाम को सी से शो करा जाता है। Ampere second, ampere second Q का मात्रक होता है, तो ये दोनों कट गए, वोल्ट प्रति मीटर बचा। तो इस तरह से इतने मात्रक हो गए। अब बात करते हैं इसकी विमा की। विमा इसकी कैसे निकाली गई है, विमा कैसे इसकी निकाली गई है ये और देख लेते हैं। डी हेडिंग विमा। अब विमा कैसे निकाली गई है, न्यूटन की जगह न्यूटन की विमा, न्यूटन की विमा कितनी होती है, M L T minus two, बटा कूलाम की अभी बताई थी बिल्कुल टी ए, इसे एक साथ लिख लेते हैं, पहले एम एल टी माइनस दो हैं, ऊपर जाके ये एक माइनस का हो जाएगा तो माइनस के तीन हो जाएंगे और ऊपर जाके ए माइनस का वन हो जाएगा, यानी M L T minus three और ए माइनस वन। और राशि कैसी हो जाएगी, ये सदिश राशि हो जाएगी, इस पर वेक्टर लगा पड़ा है, कौन सी राशि हो जाएगी, सदिश। अब अगले कॉन्सेप्ट की ओर चलते हैं। ये वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का पूरा कॉन्सेप्ट हो गया। अब चलते हैं अगले कॉन्सेप्ट वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण पर। सिर्फ हमें सूत्र पता हो, पी वेक्टर बराबर Q into two L vector. अब ये क्या चीज़ है, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण होता क्या है, पहले ये देख लेते हैं वैद्युत द्विध्रुव क्या होता है। वैद्युत द्विध्रुव इस तरह से एक रचना होती है ए बी, इसके एक सिरे पर प्लस क्यू आवेश होता है, दूसरे सिरे पर माइनस क्यू आवेश। मीन्स जितना यहाँ पर होगा उतना ही यहाँ पर होगा, लेकिन यहाँ पॉजिटिव होगा यहाँ निगेटिव। मान लो यहाँ तीन है तो यहाँ भी तीन होगा, बस यहाँ पॉजिटिव यहाँ निगेटिव होगा। और इनके बीच की दूरी मान लेते हैं ये टू एल है। तो क्या होता है वैद्युत द्विध्रुव, दो विपरीत परंतु बराबर आवेश, एक क्यू क्यू विपरीत मीन्स ये प्लस माइनस के हैं, दो विपरीत परंतु बराबर आवेश एक दूसरे से अल्प दूरी टू एल पर स्थित होते हैं, मतलब छोटी सी दूरी पर स्थित होते हैं। दो विपरीत परंतु बराबर आवेश एक दूसरे से अल्प दूरी पर स्थित होते हैं, उसे वैद्युत द्विध्रुव कहा जाता है। अब इसकी परिभाषा कैसे बनेगी वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की है तो वैद्युत द्विध्रुव बता दी। वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की परिभाषा क्या होगी, अब ये क्यू जो है इन दोनों में से किसी का भी एक का परिमाण ले लिया गया है, चाहे इस वाले का चाहे इस वाले का यहाँ पर। तो वैद्युत द्विध्रुव की रचना करने वाले, क्योंकि इन दोनों आवेशों ने क्या करा है, वैद्युत द्विध्रुव की रचना की है, इन दोनों आवेशों ने वैद्युत द्विध्रुव की रचना की है, तो वैद्युत द्विध्रुव की रचना करने वाले दोनों आवेशों में से किसी एक आवेश के परिमाण तथा दोनों आवेशों के बीच की दूरी, टू एल क्या चीज़ है, बीच की दूरी है दोनों आवेशों के, तो वैद्युत द्विध्रुव की रचना करने वाले दोनों आवेशों में से किसी एक आवेश के परिमाण तथा दोनों आवेशों के बीच की दूरी के गुणनफल को वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। इसे पी वेक्टर से शो करते हैं। ये ए हेडिंग तो परिभाषा मैंने जो आपको बता दी ये हो जाएगी, और बी हेडिंग सूत्र ये लिखा पड़ा है। अब इसका मात्रक और विमात्रक खैर इसमें से ही हम कर देंगे। मात्रक इसका क्या हो जाएगा, सूत्र को देख के ही लिख देंगे। मात्रक क्यू की जगह पर कूलाम गुणा टू एल क्या चीज़ है, बीच की दूरी, तो दूरी का मात्रक होता है मीटर, यानी कूलाम इंटू मीटर। अब डी हेडिंग में विमा की अगर बात करूं तो क्यू कूलाम अभी बताई थी टी ए गुणा मीटर एल, कितनी हो जाएगी फिर? एल टी ए, ये इसकी क्या हो जाएगी? विमा। अब ई हेडिंग में राशि की अगर बात करूं तो राशि क्या हो जाएगी? ये सदिश, क्योंकि इस पर वेक्टर लगा पड़ा है। कौन सी राशि हो जाएगी? ये सदिश। तो इस हिसाब से ये कूला हमने वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का भी कॉन्सेप्ट कर लिया। अब एक डेरिवेशन इसका जो बहुत ज़्यादा आता है वो वाला डेरिवेशन अब करते हैं। एक समान, एक समान वैद्युत क्षेत्र में स्थित वैद्युत द्विध्रुव, ये जो वैद्युत द्विध्रुव है इस पर लगने वाले बल युग्म के आघूर्ण के लिए व्यंजक स्थापित कीजिए। बहुत ज़्यादा एग्जाम में देखना पड़ता, देखने को मिलता है आपको, आप इतनी आसानी से करा दिया जाएगा, कभी नहीं भूल पाएंगे। एक समान वैद्युत क्षेत्र में स्थित वैद्युत द्विध्रुव पर लगने वाले बल युग्म के सूत्र की स्थापना कीजिए। तो सबसे पहले हमने ये एक समान वैद्युत क्षेत्र मान लिया, ई वेक्टर, ये वाला जो एक समान वैद्युत क्षेत्र है ये वाला, इस साइड इसकी डायरेक्शन है, और इसके अंदर एक वैद्युत द्विध्रुव रख दिया ये ए बी, इसके बीच की दूरी कितनी है? टू एल। पहले चित्र के बारे में जान लेते हैं। ए बी हमने ये वैद्युत द्विध्रुव रख दिया, इसके बीच की दूरी टू एल, इसके ए सिरे पर प्लस क्यू आवेश मान लिया, बी सिरे पर माइनस क्यू आवेश। अब इसके ए सिरे पर एफ वन बल कार्य कर रहा है और बी सिरे पर एफ टू बल कार्य कर रहा है। ये दोनों बल मिलकर एक बल युग्म का निर्माण करते हैं, बल युग्म का निर्माण। अब ये इसे घुमाने की कोशिश करते हैं इस तरह से, ये वाला बल इधर को लेकर आएगा और ये वाला बल इधर को लेकर जाएगा, यानी समांतर दिशा में लाने का इसे क्या करते हैं, प्रयास करते हैं दोनों बल मिलकर। तो इसकी हिंदी कैसे लिखी जाएगी, बहुत आसान तरीके से। माना ए बी एक वैद्युत द्विध्रुव है, हिंदी चित्र जो हमने बातें बताई हैं वो सेम लिख दी जाएंगी। माना ए बी, ध्यान से सुनना बस, माना ए बी एक वैद्युत द्विध्रुव है जिसके ए सिरे पर प्लस क्यू तथा बी सिरे पर माइनस क्यू आवेश स्थित है। दोनों आवेशों के बीच की दूरी टू एल है। इसके ए सिरे पर एफ वन बल तथा बी सिरे पर एफ टू बल कार्य करता है। ये दोनों बल मिलकर एक बल युग्म का निर्माण करते हैं और इसे वैद्युत द्विध्रुव को वैद्युत अक्ष की समांतर दिशा में, जो वैद्युत अक्ष है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो है, उसे समांतर दिशा में, उसके समांतर लाने का प्रयास करते हैं। अब एफ वन प्लस क्यू आवेश पर कार्य करने वाला वैद्युत बल प्लस क्यू आवेश पर, क्या हिंदी बताई, हिंदी की एक आध लाइन इधर उधर हो जाती है तो कोई दिक्कत नहीं होती है, लेकिन चित्र को देखकर हिंदी लिखी जाती है। कैसे, माना ए बी एक वैद्युत द्विध्रुव है जिसके ए सिरे पर प्लस क्यू तथा बी सिरे पर माइनस क्यू आवेश स्थित है। इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी टू एल है। बिंदु ए पर या सिरे ए पर एफ वन तथा सिरे बी पर एफ टू बल कार्य करता है। ये दोनों बल मिलकर एक बल युग्म का निर्माण करते हैं और ये इस वैद्युत द्विध्रुव को वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के समांतर लाने का प्रयास करते हैं। अब प्लस क्यू नई लाइन में प्लस क्यू आवेश के कारण लगने वाला वैद्युत बल हमने कितना माना एफ, तो एफ वन वेक्टर अब क्या सूत्र होता है, अभी पिछला हमने वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता पढ़ी थी, ई बराबर एफ अपॉन क्यू पढ़ा था, ई बराबर F upon Q, E vector बराबर F vector upon Q naught कर दिया था, लेकिन बात वही है, ई वेक्टर बराबर यहाँ से जब एफ का मान निकाला जाएगा तो क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगी, एफ एफ वेक्टर बराबर ई वेक्टर क्यू नॉट हो जाएगा, यानी कितना हो जाएगा एफ वन वेक्टर बराबर Q naught into E vector Q naught. लेकिन यहाँ पर जो है हमने प्लस क्यू माना है तो यहाँ पर क्यू नॉट नहीं लिखकर खाली क्यू लिख दिया जाएगा। ये तो हो गया प्लस क्यू आवेश के कारण। अब माइनस क्यू आवेश पर लगने वाला वैद्युत बल एफ टू वेक्टर बराबर कितना हो जाएगा, माइनस का क्यू इंटू ई नॉट, माइनस का क्यू इंटू ई नॉट। अब जो वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण होता है, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण पी वेक्टर का सूत्र होता है, लेकिन हमें इसमें क्या ज्ञात करना है, बल युग्म के आघूर्ण। तो बल युग्म का आघूर्ण बराबर, बल युग्म का आघूर्ण बराबर दोनों बलों में से एक बल का परिमाण गुणा दोनों बलों के क्रिया रेखाओं के बीच की लंबवत दूरी, दोनों बलों के क्रिया रेखाओं के बीच की लंबवत दूरी, ये सूत्र लिख दिया जाएगा टाउ बराबर, आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा ये सूत्र, टाउ बराबर। अब दोनों बलों में परिमाण, इन दोनों का परिमाण, दोनों में से किसी एक का परिमाण मीन्स ये माइनस निशान हटा देंगे और ये वेक्टर का निशान हट जाएगा, परिमाण में कितना बचेगा क्यू ई गुणा दोनों बलों के जो परिम, जो क्रिया रेखा उनके बीच की लंबवत दूरी, लंबवत दूरी कितनी है ये ए सी, ए सी, ए सी। अब ए सी का मान हम चित्र से निकालेंगे तो कितना आएगा ट्वेल्व साइन थीटा। अब आया कैसे ये देख लेते हैं। हमें क्या पता है, हमें ट्वेल्व ये पता है, इनके बीच की दूरी ट्वेल्व है और ये वाली हमें ज्ञात करना है ए सी। अब ये हो गया समकोण त्रिभुज नब्बे डिग्री का, ये हो गया कर्ण, समकोण के सामने वाली भुजा होती है कर्ण, ये थीटा कोण पर रखा हुआ, थीटा के सामने की जो कोण रखा होता है उसके सामने की होती है लंब, तो लंब और कर्ण के पदों में साइन का सूत्र होता है। साइन का क्या होता है, साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण, लंब बटा कर्ण, लंब बटा कर्ण। अब चूंकि चाहे ऐसे करके यहां पर कर दें, चूंकि चित्र में साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण, लंब कितना है इसमें, लंब इसके सामने वाला ये ए सी और बटा कर्ण कितना है, ए सी हो गया लंब, कर्ण कितना है ये ए बी। अब यहां पर साइन थीटा ऐसी रहने देते हैं बराबर ए सी कितना है, ए सी है twelve sine theta, A C, A C हमें निकालना है, सॉरी ए सी हमें निकालना है बटा ए बी कितना, ए बी है ट्वेल्व। अब इसके नीचे एक मान के इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई जब करी जाएगी तो कितना आ जाएगा, ए सी बराबर आ जाएगा twelve sine theta, A C बराबर ट्वेल्व साइन थीटा। तो इस तरह से ये हमारा ए सी का मान निकल के आ गया, ए सी बराबर ट्वेल्व साइन थीटा यहाँ पर रख देंगे तो टाउ बराबर कितना हो जाएगा क्यू ई गुणा ट्वेल्व साइन थीटा। अब अभी हमने पिछली जो कॉन्सेप्ट था वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की जो परिभाषा हमने पढ़ी थी उसमें पढ़ा था क्यू गुणा ट्वेल्व पी के बराबर होता है, तो इसी प्रकार यहाँ पर लिख दिया जाएगा टाउ बराबर क्यू गुणा टू एल, इसे इन दोनों को एक साथ लिख लिया, और ई साइन थीटा इसे इस साइड ऐसे लिखा रहने देंगे। अब क्यू गुणा टू एल किसके बराबर हो गया, ये हो गया पी के बराबर, पी ई साइन थीटा। कितना हो गया, टाउ बराबर पी ई साइन थीटा। अब इसकी विशेष परिस्थितियां होती हैं। पहली होती है यदि वैद्युत द्विध्रुव जो है वो वैद्युत क्षेत्र के समांतर हो, यानी ये वैद्युत द्विध्रुव है कि वैद्युत क्षेत्र के समांतर मीन्स जैसे ये सीधी लाइन है ऐसी बिल्कुल सीधा इस तरह से रखा हुआ हो, तो एंगल कितना बनेगा, थीटा का मान बनेगा जीरो डिग्री। अब यहाँ पर थीटा की जगह जीरो लिख दिया जाएगा, यानी टाउ बराबर P E sine zero. Sine zero का मान कितना होता है, साइन जीरो का मान होता है जीरो, टाउ बराबर पी ई गुणा साइन जीरो जीरो, टाउ बराबर आ जाएगा जीरो। अब एक होता है इसके लंबवत रखा हो, यानी वैद्युत द्विध्रुव वैद्युत क्षेत्र के लंबवत मतलब इस तरह से ये वैद्युत क्षेत्र, तो एंगल कितना बन जाएगा नब्बे डिग्री का, तो थीटा बराबर हो जाएगा नब्बे डिग्री, तो टाउ बराबर P E sine theta, P E sine theta, tau बराबर टाउ मैक्सिमम ये हो जाएगा, मैक्सिमम इसलिए क्योंकि साइन का सबसे बड़ा मान नब्बे डिग्री होता है, टाउ मैक्सिमम बराबर पी ई साइन नब्बे, क्योंकि कभी-कभी कह देता है वो वैद्युत द्विध्रुव के मतलब, सॉरी बलयुग्म के आघूर्ण के अधिकतम बलयुग्म का आघूर्ण ज्ञात कीजिए, तो मतलब थीटा बराबर नब्बे डिग्री, तो टाउ मैक्सिमम बराबर कितना हो जाएगा पी ई, टाउ मैक्सिमम बराबर कितना हो जाएगा पी ई। इस तो इस तरह हमारा ये सूत्र आ गया और इसमें कुछ विशेष परिस्थिति ये भी हमने सिद्ध कर ली। अब एक परिभाषा और लिख देते हैं कि बलयुग्म के आघूर्ण के पदों में वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की परिभाषा लिखिए, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की, तो ये वाला सूत्र उठाया जाता है टाउ बराबर पी ई साइन थीटा। यहाँ पर ई को एक मान लिया जाता है, ई बराबर एक न्यूटन प्रति कूलाम और थीटा को नब्बे डिग्री यानी लंबवत, नब्बे डिग्री मतलब लंबवत। जब इसे नब्बे डिग्री मान लिया जाता है लंबवत, तो टाउ बराबर किसके आ जाता है, पी के आ जाता है। टाउ क्या चीज़ है, बल युग्म का आघूर्ण, और पी क्या चीज़ है, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। तो वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण बल युग्म के आघूर्ण के बराबर होता है, जबकि वह एकांक तीव्रता के, एकांक तीव्रता, एकांक तीव्रता क्योंकि हमने एकांक माना, एकांक तीव्रता के वैद्युत क्षेत्र में क्षेत्र के लंबवत रखा गया हो, वैद्युत क्षेत्र में क्षेत्र के क्या रखा गया हो, लंबवत रखा गया। आपको परिभाषा ये सामने दिख रही होगी, उतार लीजिए। तो ये पहली हमारी वीडियो थी। इसी तरह पूरी physics के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो आपको टोटल कराए जाएंगे इस पच्चीस दिन में, जो टाइम बहुत कम है, पच्चीस दिन में टोटल हम कर लेंगे। आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, बाकी जो डेरिवेशन इस चैप्टर में रह गए हैं वो हम अगली वीडियो में कर लेंगे।